बच्चों, हेलो हाय एवरीवन, कैसे हो? So very good evening to all of you. बहुत बहुत स्वागत है बच्चों आप सभी का Unacademy NEET यूट्यूब चैनल के ऊपर। हम लोग कसम खा चुके हैं कि अगले 80 दिनों के अंदर पूरा का पूरा सिलेबस हमारा खत्म करेंगे Physics का, ठीक है। सो manthan 2.0 इस सीरीज के अंदर आप सभी लोगों का स्वागत है। आज हमारा डे 7 है, मतलब आपको समय का पता भी नहीं चलेगा और आपका Physics का सिलेबस खत्म हो जाएगा। आपका कॉन्फिडेंस Physics के अंदर बहुत ज्यादा इंक्रीज हो जाएगा। जैसा कि मैंने बताया था कि इस सीरीज का मेन फोकस रहेगा आप बच्चों के अंदर न्यूमेरिकल सॉल्विंग एबिलिटी को डेवलप करना, आप लोगों का Physics दूर करना। तो बहुत कम टी-, बहुत कम पीरियड ऑफ टाइम के अंदर आप देखोगे कि आपका Physics का सिलेबस भी कंप्लीट होगा और आपका Physics का डर भी दूर होगा। आप खुद अपने लेवल के ऊपर ढेर सारे न्यूमेरिकल सॉल्व करने लगोगे। तो ये इस सीरीज का मेन मोटो है। आज हम लोग बच्चों पढ़ने वाले हैं वर्नियर कैलिपर्स के बारे में, Screw Gauge के बारे में एंड Spherometer के बारे में। तो पिछले कुछ सालों से मैंने देखा है कि यार ये जो वर्नियर कैलिपर्स है, Screw Gauge है, Spherometer है, राइट, ये जो मेजरमेंट वाले इंस्ट्रूमेंट है ना, इनके ऊपर ढेर सारे क्वेश्चंस पूछे जाने लगे हैं रेस्पेक्टिव एग्जामिनेशंस के अंदर, और नॉर्मली बच्चे इनको पढ़ते नहीं है। तो आज अपन इनको डिटेल के अंदर समझेंगे भी और इनके ऊपर ढेर सारे क्वेश्चंस करेंगे हमारी लाइव डीपीपी सेशन के अंदर, राइट। तो बहुत सारे बच्चे ऐसे होंगे जो कि शायद नए हैं, अभी उनको हमारी इस manthan 2.0 सीरीज के बारे में नहीं पता। तो पूरी की पूरी डिटेल जो है, पूरा का पूरा प्लान जो है 80 डेज का, वो आपको इस शीट के अंदर मिल जाएगा बेटा। और इस शीट की जो लिंक है वो आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन के अंदर मिल जाएगी। सभी बच्चों को ये शीट अपने पास में रखनी है और सभी बच्चों को इस शीट को रेगुलरली देखना है। रेगुलर बेसिस के ऊपर मैं इस शीट को अपडेट करता हूं, आपको एडवांस के अंदर पता पड़ जाता है कि आप किस दिन कौन सा टॉपिक पढ़ने वाले हो, कितने बजे तुम्हारी क्लास होने वाली है यूट्यूब के ऊपर, राइट। इसके अलावा बेटा हमारे लाइव डीपीपी सेशंस भी होते हैं और ये जो लाइव डीपीपी सेशंस है इसकी लिंक आपको लाइव चैट के अंदर मिल जाती है। आज भी देखो आप लाइव चैट के अंदर मैंने एक क्लास की लिंक पिन कर रखी है, तो जस्ट इस क्लास के बाद में प्रैक्टिस के लिए हमें लाइव डीपीपी सेशन में आना है। आप डायरेक्ट उस लिंक के ऊपर क्लिक कर सकते हो, डायरेक्ट एनरोल कर सकते हो। अभी जाके नोटिफाई मी का ऑप्शन वहां पर क्लिक कर लो ताकि आप क्लास के बाद में फटाफट से लाइव डीपीपी सेशन का हिस्सा भी बन जाओ, right. My name is Subhash, I am BTech from NIT Surat. I am an author. I have written this book called Most Wanted Physics. 7 plus years teaching experience है, बहुत सारी रैंक्स प्रोड्यूस करी है। फिलहाल एक वेरीफाइड प्लस एजुकेटर हूं, आप चाहो तो मुझे प्लस के ऊपर भी फॉलो कर सकते हो। बेटा प्लस के ऊपर आपको ढेर सारे बेनिफिट्स मिलते हैं। अभी आपको जिन चीजों के लिए भटकना पड़ रहा है ना, वो सारी की सारी चीजें आपको बहुत ही बेटर एनवायरनमेंट के अंदर मिलेगी अनअकैडमी लर्निंग ऐप के ऊपर। लाइव क्लासेस, वीकली टेस्ट, पूरा का पूरा स्ट्रक्चर्ड कोर्स और अनलिमिटेड एक्सेस, ये आपको प्लस के अंदर मिल जाएगा। अगर आपको पर्सनल मेंटोरशिप चाहिए, अगर आपको प्रिंटेड स्टडी मटेरियल चाहिए, अगर आपको गाइड चाहिए, राइट, आपको हाथ पकड़ के पूरे NEET के दरवाजे तक ले जाने वाला मेंटोर चाहिए, तो आप आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन भी बाय कर सकते हो।
प्लस या आइकॉनिक दोनों ही जब आप बाय करोगे तो आप आजाद लाइव कोड अप्लाई करोगे ताकि आप मेरी टीम का हिस्सा बन सको, ताकि आप 10% का डिस्काउंट हासिल कर सको किसी भी रेस्पेक्टिव कोर्स के ऊपर। तो ये आपकी प्राइस रहेगी बेटा। प्लस फॉर 12 मंथ्स अगर आप सब्सक्राइब करते हो तो आजाद लाइव कोड अप्लाई करने के बाद में आपको इतनी फीस पे करनी पड़ेगी। सिमिलरली फॉर आइकॉनिक अगर आप 12 मंथ का सब्सक्रिप्शन बाय करते हो तो आजाद लाइव कोड को अप्लाई करने के बाद में आपको इतनी फीस पे करनी पड़ेगी। तो बहुत सारे बच्चे मैसेज करते हैं क्लास के बाद में कि सर हमें प्लस के ऊपर पढ़ना है, यहाँ पर डिस्ट्रैक्शन हो रहा है, ये वो सब कुछ है, तो उनके लिए इंफॉर्मेशन बहुत जरूरी है। याद रखना आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन में आप इवन 6 मंथ का सब्सक्रिप्शन बाय करोगे ना तो भी आपको प्रिंटेड स्टडी मटेरियल मिलेगा, राइट। और ढेर सारे बैच अभी नए स्टार्ट हुए हैं, अल्फा लीडर्स, अल्फा अचीवर्स, हमारा अपना निश्चय प्लस बैच हो गया, मोस्ट इंपॉर्टेंट 10,000 क्वेश्चंस वाला बैच हो गया, रणनीति बैच हो गया, टॉपर्स बैच हो गया। तो ये सारे के सारे बैच अभी स्टार्ट हुए हैं। अनलिमिटेड एक्सेस का मतलब होता है बेटा आप इनमें से किसी भी बैच को ज्वाइन कर सकते हो, जिस बैच को आप ज्वाइन करना चाहते हो, राइट। चलो तो are we ready for today's session? अभी तो हाय हेलो ही चल रही है, है ना। मैं <laughs> टाइम वेस्ट करने वाले टीचर्स में से नहीं हूं, तो मैं बहुत जल्दी session स्टार्ट कर देता हूं। तो एक बार फटाफट से मुझे बता दो, are we ready for today's session? और तुम सभी लोगों को शेयर करना है, ठीक है ना। जो लेट लतीफ है ना उनको जगाना है कि भाई टाइम पर आओ, सर एकदम टाइम के ऊपर क्लास स्टार्ट करते हैं। और बहुत कम पीरियड ऑफ टाइम के अंदर बहुत सारा हम लोग कॉन्सेप्ट्स वगैरह पढ़ते हैं, तो बहुत जरूरी है आप लोगों का ऑन टाइम पर क्लास के अंदर प्रेजेंट होना, राइट। सो हेलो एवरीवन, आप सभी लोगों का एक बार मैं नाम ले लेता हूं, रेनू, शुभम, सक्षम, नेहा, गरिमा, हंटर डेंजर्स, अंजलि तिवारी, कीर्ति, सुनीता। <laughs> आपके नाम पढ़ के बड़ी हँसी सी आ जाती है, right. Very good evening. So yes, we all are ready. चलो शुरुआत करते हैं। तो बेटा हमने unit and dimension में सबसे पहले यूनिट्स के बारे में पढ़ा, हमने फिर डायमेंशनल एनालिसिस के बारे में पढ़ा, हमने लास्ट क्लास के अंदर एरर्स के बारे में पढ़ा था। तो एरर कब आती है? जब आप मेजरमेंट करते हो। तो आज हम मेजरमेंट के बारे में पढ़ेंगे। हम लोग तीन इंस्ट्रूमेंट्स के बारे में पढ़ेंगे जिनके ऊपर नॉर्मली आपको क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं, राइट। ये तीनों ही इंस्ट्रूमेंट्स जो हैं वो लेंथ को मेजर करने वाले इंस्ट्रूमेंट है। आप बोलोगे सर लेंथ को मेजर करने के लिए तो ऑलरेडी हमारे पास में इंस्ट्रूमेंट रखा हुआ है, हमारे ड्राइंग बॉक्स के अंदर जो स्केल रखा हुआ है वो भी तो लेंथ को मेजर करता है, तो हमें ये इतने खतरनाक नाम वाले इंस्ट्रूमेंट क्यों यूज करने पड़ रहे हैं, राइट। तो उसका कारण मैं बताता हूं। देखो आपके पास में जो रेगुलर स्केल रखा हुआ है ना, उसका लीस्ट काउंट जो है वो कितना है, वो 1 मिलीमीटर है। मतलब आप 1 मिलीमीटर से छोटी लेंथ को मेजर नहीं कर सकते अपनी स्केल को यूज करके। या आप यूँ कह लो कि जब आप सेंटीमीटर्स के अंदर अपनी रीडिंग लिखोगे ना, तो आप डेसिमल के बाद में एक डिजिट तक ही श्योरिटी से अपना आंसर लिख सकते हो। उसके बाद में आपको अलाउड नहीं होगा अगर आप आपके रेगुलर स्केल को यूज करते हो। तो आप ये भी कह सकते हो कि हमारा जो रेगुलर स्केल है उसका लीस्ट काउंट कितना है, 1 मिलीमीटर या फिर 0.1 सेंटीमीटर। या भी यूँ भी कह सकते हो कि आपका स्केल जो है उसका प्रिसीजन कितना है, 0.1 सेंटीमीटर या फिर 1 मिलीमीटर है। आप उससे छोटी लेंथ को मेजर नहीं कर सकते। तो अगर मान लो आपको उससे भी छोटी लेंथ को मेजर करना है, राइट, आपको और ज्यादा प्रिसाइजली अपनी लेंथ जो है वो मेजर करनी है, जो भी ऑब्जेक्ट आपको दिया जाता है, तो फिर आप अपने रेगुलर स्केल को तो यूज नहीं कर पाओगे। आपको वर्नियर कैलिपर्स या फिर Screw Gauge या फिर Spherometer में से किसी एक इंस्ट्रूमेंट को यूज करना होगा। और इनकी भी अलग-अलग कैटेगरीज है, मतलब अलग-अलग एप्लीकेशंस के अंदर अलग-अलग इंस्ट्रूमेंट को यूज किया जाता है, राइट। तो सबसे पहला कारण, सबसे पहला कारण है इन इंस्ट्रूमेंट के बारे में पढ़ने का कि ये मोर प्रिसाइज इंस्ट्रूमेंट है in comparison with your regular scale, right. पहली चीज आप लोग ध्यान रखना। अब वन बाय वन अपन इनके बारे में पढ़ते हैं। तो बेटा ये जो पहला इंस्ट्रूमेंट है ना, it is called vernier calipers. I hope सभी लोगों ने देखा होगा अपनी जिंदगी में कभी ना कभी vernier Calipers को। मुझे यस एंड नो एक बार फा-, सारे के सारे बच्चे बताओ, क्या आपने अपनी लाइफ में कभी लाइव vernier Calipers को देखा है? जब आप इलेवेंथ क्लास में होंगे, अपनी स्कूल की लैब के अंदर गए होंगे, तो डेफिनेटली आपको जो पहला एक्सपेरिमेंट करवाया गया होगा वो vernier Calipers वाला एक्सपेरिमेंट करवाया गया होगा, राइट। ठीक है, ठीक है बेटा, ठीक है। तो ये ऐसा दिखता है। अब आप बोलोगे सर ये तो बिल्कुल हमारे नॉर्मल स्केल जैसा है, ये देखो ये वाला जो हिस्सा है ये तो बिल्कुल आपके नॉर्मल स्केल जैसा है। एग्जैक्टली ये आपका फिक्स्ड स्केल होता है बेटा, इसको अपन बोलते हैं मेन स्केल। क्या बोलते हैं अपन इसको? मेन स्केल बोलते हैं। यहाँ तक का काम तो हमारे पास में ऑलरेडी है, बट इस इंस्ट्रूमेंट को खास कौन बनाता है? आप देखोगे यहाँ पर एक और स्केल जो है वो अटैच्ड है, छोटा सा स्केल है। इसकी खासियत क्या है कि ये मेन स्केल के ऊपर क्या कर सकता है, ये मेन स्केल के ऊपर स्लाइड कर सकता है बेटा। तो आप इस स्केल को, ये जो छोटा वाला स्केल है, इसको आप मेन स्केल के ऊपर क्या करवा सकते हो, स्लाइड करवा सकते हो। और इसी स्केल को क्या बोला जाता है बेटा, इसको ही बोला जाता है वर्नियर स्केल बोला जाता है। दोनों के ऊपर मार्क्स बने हुए हैं, आपके मेन स्केल के ऊपर भी मार्क्स बने हुए हैं, सेक्शंस बने हुए हैं, और आपके वर्नियर स्केल के ऊपर भी मार्क्स बने हुए हैं, सेक्शंस बने हुए हैं, राइट। ये दोनों कहलाते हैं इसके आउटर मेजरिंग जॉज, और ये ऊपर वाले दोनों जो कहलाते हैं ये कहलाते हैं इनर मेजरिंग जॉज। तो अगर आपको सपोज करो किसी चीज की आउटर रेडियस मेजर करनी है, आउटर डायामीटर मेजर करना है, जैसे मैं आपको एक बॉल दूँ, आपको इसका डायामीटर मेजर करना है, या फिर एक बीकर दूँ, उसकी आउटर रेडियस मेजर करनी है, आउटर डायामीटर मेजर करना है, तो आप इन दोनों को यूज करते हो। और अगर आपको इनर रेडियस मेजर करनी है तो आप इन दोनों को यूज करते हो। और अगर आपको सपोज करो बीकर की डेप्थ मेजर करनी है, तो यहाँ पर देखो यहां पर आपका डेप्थ मेजरिंग प्रॉन्ग आपको नजर आएगा, आप इसको यूज कर सकते हो। हालांकि हम लोग इसके प्रैक्टिकल एस्पेक्ट के ऊपर नहीं जाएंगे कि सर कैसे बीकर की डेप्थ मेजर करते हैं, कैसे बीकर के आउटर और इनर रेडियस मेजर करते हैं, हम उन सब डिटेल्स के अंदर नहीं जाएंगे। हमें तो इसका जो कोर प्रिंसिपल है ना, जिसके ऊपर न्यूमेरिकल्स बनते हैं, जिसके ऊपर क्वेश्चंस आपसे पूछे जा सकते हैं NEET के अंदर, उन चीजों को यहां पर पकड़ने की कोशिश करनी है, राइट। ठीक है, ठीक है। तो बेटा जब भी हमें ध्यान देना, जब भी हमें वर्नियर कैलिपर्स का क्वेश्चन पूछा जाएगा तो जो सबसे पहली डिटेल हमें पकड़नी है वो ये पकड़नी है कि how many vernier scale divisions are coinciding with how many main scale divisions. ये बात आप लोगों को ध्यान में रखनी है। तो सबसे पहली चीज जो आप नोटिस करोगे, जैसे ही आपको वर्नियर कैलिपर्स दिया जाएगा तो आपको नोटिस करना है how many vernier scale divisions are coinciding with how many main scale divisions. ये चीज सबसे पहले आपको नोटिस करनी है। आ गया सभी बच्चों को समझ में? कितने वर्नियर स्केल डिवीजन कितने मेन स्केल डिवीजन से कोइंसाइड कर रहे हैं, ये आपको सबसे पहले नोटिस करना है। जैसे अगर मैं ये वाला जो हिस्सा है हमारे इस वर्नियर कैलिपर्स का, अगर इस हिस्से को मैं थोड़ा सा जूम आउट करके तुम्हें दिखाता हूं, ऐसे लेंस लगा के मैं दिखाता हूं कि तुम्हें बड़ा होके दिख जाए, तो तुम यहां पर नोटिस करोगे कि हमारे मेन स्केल का पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा, छठा, सातवां, आठवां और नौवां, तो हमारे मेन स्केल के नौ सेक्शंस जो हैं हमारे वर्नियर स्केल के पहले, दूसरे, तीसरे, चौथे, पांचवे, छठे, सातवें, आठवें, नौवें और दसवें। तो आप क्या नोटिस कर रहे हो? सभी बच्चे मुझे बताएंगे कि जो डायग्राम मैंने बना रखा है उसके अंदर आप क्या नोटिस कर रहे हो? आप नोटिस कर रहे हो कि आपके जो टेन वर्नियर स्केल डिवीजन्स हैं वो नाइन मेन स्केल डिवीजन्स के साथ में क्या कर रहे हैं, कोइंसाइड कर रहे हैं। तो हमें सबसे पहले यही नोटिस करना है बेटा कि कितने, कितने वर्नियर स्केल डिवीजन्स कितने मेन स्केल डिवीजन्स के साथ में कोइंसाइड कर रहे हैं। तो हमें पता पड़ गया कि जो एग्जाम्पल हम लोगों ने लिया है यहां पर, जो हमने एग्जाम्पल लिया है यहां पर, वहां पर ए की वैल्यू कितनी है टेन और वहां पर बी की वैल्यू कितनी है नाइन, यानी कि टेन वर्नियर स्केल्स जो हैं वो नाइन मेन स्केल डिवीजन्स के साथ में कोइंसाइड कर रहे हैं। ये पहली चीज हमें पता पड़ गई बेटा, फर्स्ट चीज हमें पता पड़ गई। अब आप बोलोगे सर इसका फायदा क्या है? इसका फायदा यह है कि जैसे ही आपको ये पता पड़ गया, आप क्या फाइंड आउट कर सकते हो, आप फाइंड आउट कर सकते हो आप फाइंड आउट कर सकते हो size of vernier scale division. आप क्या फाइंड आउट कर सकते हो? Size of vernier scale division find out कर सकते हो कि आपके हर वर्नियर स्केल डिवीजन की साइड साइज कितनी होगी, राइट। तो ये हो जाएगी बेटा आपकी B divided by A multiplied by main scale division. तो आपको मेन स्केल डिवीजन कितना है वो दे रखा होगा और आप आसानी से क्या फाइंड आउट कर सकते हो कि हर वर्नियर स्केल डिवीजन कितना होगा, उसकी साइज कितनी होगी, वो आप आसानी से फाइंड आउट कर सकते हो, राइट। जैसे एग्जाम्पल के अंदर बेटा आपको वन मेन स्केल डिवीजन जो है वो किसके बराबर दे रखा है, 0.1 सेंटीमीटर के बराबर दे रखा है। नॉर्मल स्केल है ना आपका, तो नॉर्मल स्केल का एक मार्क जो होता है वो कितनी डिस्टेंस के ऊपर होता है? आप एक सेंटीमीटर की डिस्टेंस को 10 पार्ट्स में डिवाइड कर देते हो तो 0.1 सेंटीमीटर पर होता है। तो आपका जो मेन स्केल डिवीजन है वो कितना दे रखा है, 0.1 सेंटीमीटर दे रखा है इस एग्जाम्पल के अंदर, ठीक है। आपकी यहां से लेके यहां तक की जो लेंथ है, ये जो लेंथ है ये कितनी है, 1 सेंटीमीटर है, और इसको आपने 10 पार्ट्स में डिवाइड कर रखा है। कितने पार्ट्स में डिवाइड कर रखा है, 10 पार्ट्स में डिवाइड कर रखा है। तो आपका 1 मेन स्केल डिवीजन किसके बराबर हो जाएगा? आप बोलोगे कि सर हमने 1 सेंटीमीटर को 10 पार्ट्स में डिवाइड कर लिया, यानी कि पक्का 0.1 सेंटीमीटर के बराबर हो जाएगा। यही तो किया है हम लोगों ने। आ रहा है सभी बच्चों को समझ में? आ रहा है सभी बच्चों को समझ में? ठीक है। तो हमें सबसे इंपॉर्टेंट, सबसे पहली चीज हमें क्या नोटिस करनी थी, ये वाली चीज कि कितने वर्नियर स्केल डिवीजन कितने मेन स्केल डिवीजन से कोइंसाइड कर रहे हैं। और इसको फायदा हो क्या होगा, इसको, अ, नोटिस करने का हमें पता पड़ जाएगा कि हर वर्नियर स्केल डिवीजन की जो साइज है वो कितनी है। और बेटा जैसे ही हमें ये पता पड़ गया कि हर वर्नियर स्केल डिवीजन की साइज कितनी है, हम लोग आसानी से फाइंड आउट कर सकते हैं कि आपका लीस्ट काउंट कितना होगा, आपका लीस्ट काउंट कितना होगा। बहुत आसान है, जो लीस्ट काउंट होता है ना वो सिंपली डिफरेंस होता है किस किस का, आपके जो मेन स्केल डिवीजन है इसमें से आप वर्नियर स्केल डिवीजन को क्या कर दो, माइनस कर दो। इन दोनों का डिफरेंस ही क्या कहलाता है, आपका लीस्ट काउंट कहलाता है। जब आप वैल्यूज रखोगे तो ये किसके बराबर आ जाएगा, ये आ जाएगा A minus B divided by A multiplied by main scale division के बराबर आ जाएगा। आप जब वर्नियर स्केल डिवीजन की जगह ये रखोगे ना, ये वाली जो चीज हमने निकाली है, अगर आप ये रखोगे वर्नियर स्केल डिवीजन की जगह एमएसडी को अगर आप कॉमन लोगे तो आपका कुछ ऐसा फॉर्मूला बन जाएगा। इसको आप डायरेक्टली यूज कर सकते हो एज अ वेपन। तो ये आपका तीसरा हथियार हो जाएगा, ये आपका तीसरा हथियार हो जाएगा।
तो बेटा आपको एक एक चीज समझ में आई, एक बार दोबारा से रिवाइज कर देता हूं। देखो, जब भी आपको वर्नियर कैलिपर्स के ऊपर क्वेश्चन पूछा जाएगा, आपको सबसे पहली चीज क्या नोटिस करनी है बेटा, आपको नोटिस करना है कितने वर्नियर स्केल डिवीजन कितने मेन स्केल डिवीजन के साथ में कोइंसाइड कर रहे हैं। पहली चीज। उससे फायदा क्या होगा आपको, आपको हर वर्नियर स्केल डिवीजन की साइज पता चल जाएगी। उससे क्या फायदा होगा, उससे आप वर्नियर कैलिपर्स का लीस्ट काउंट फाइंड आउट कर सकते हो। और सर हम वर्नियर कैलिपर्स का लीस्ट काउंट क्यों फाइंड आउट कर रहे हैं, क्योंकि अगर हमें रीडिंग लेनी है vernier caliper से तो हमें लीस्ट काउंट को यूज करना पड़ेगा, राइट। तो अब आप बोलोगे सर रीडिंग कैसे लेते हैं, रीडिंग कैसे लेते हैं, राइट। तो मेजरमेंट कैसे किया जा सकता है वर्नियर कैलिपर्स को यूज करके। लीस्ट काउंट हमने ऑलरेडी फाइंड आउट कर लिया, वो काम हम ऑलरेडी कर चुके हैं, हमारे पास में फॉर्मूला आ चुका है। अब मैं आपको रीडिंग लेना सिखाता हूं कैसे रीडिंग लिया जाता है। तो मान लो मैंने आपको एक स्फेरिकल बॉल दी है, तो ये बॉल सबको नजर आ रही है, तो इस बॉल की तुम्हें डायामीटर मेजर करनी है, ठीक है ना। और फिर डायामीटर से तुम वॉल्यूम वगैरह सब कुछ मेजर कर सकते हो। तो इसका डायामीटर मेजर करते हैं। तो आप डायामीटर मेजर करने के लिए क्या करोगे, इसको जो दोनों जॉज हैं, ठीक है, आपके वर्नियर कैलिपर्स के जो दोनों जॉज हैं उनके बीच में फिक्स करने की कोशिश करोगे। तो आपको डायग्राम के अंदर मैंने शो कर रखा है, आपको जो भी स्फेरिकल बॉल दी जाएगी उसको दोनों जॉज के बीच में क्या करना है, फिक्स कर देना है। अब जैसे आप फिक्स कर दोगे तो आपको रीडिंग लेनी है। अब देखो रीडिंग कैसे ली जाएगी, तो ये वाला जो सेक्शन है ना, इसको मैं थोड़ा सा जूम आउट करके शो कर देता हूं। यहां पर जो हमारा सेक्शन बन रहा है इसको मैं थोड़ा सा बड़ा करके शो कर देता हूं। तो मैंने इसको थोड़ा सा जूम्ड आउट, बड़ा करके यहां पर शो कर दिया। तो अब देखो हमें रीडिंग कैसे लेनी होती है। तो हमारी जो फाइनल रीडिंग होती है ना बेटा, देखो कैसे ली जाती है, सभी बच्चे ध्यान से सीखेंगे इसको, ये सब चीजें कोई नहीं सिखाएगा आपको इस तरीके से। तो आपकी जो फाइनल रीडिंग है वो कैसे लोगे, तो सबसे पहले आप देखोगे कि आपके मेन स्केल के ऊपर कितनी रीडिंग है। तो मेन स्केल के ऊपर रीडिंग का मतलब यह है कि मेन स्केल पर वर्नियर स्केल की रीडिंग्स स्टार्ट होने से पहले कितनी रीडिंग आ चुकी है। तो हमारी ये वाली जो रीडिंग है वो हमें मार्क कर लेनी है। तो ये हमारी मेन स्केल की रीडिंग हो जाएगी। क्या हो जाएगी ये? मेन स्केल की रीडिंग हो जाएगी। मैं शॉर्ट फॉर्म लिख रहा हूं, सभी बच्चे क्लास ध्यान से देखेंगे ताकि इन शॉर्ट फॉर्म से आप कंफ्यूज ना हो। तो ये हो जाएगी आपकी मेन स्केल की रीडिंग, ठीक है। तो सबसे पहले आपको आपके मेन स्केल की रीडिंग जो है वो सबसे पहले नोट करनी है। इसको हम शॉर्ट में लिखेंगे एम एस आर। ये आपको सबसे पहले नोट करनी, ठीक है। तो आप जो एग्जाम्पल लेके चल रहे हो, आप जो एग्जाम्पल लेके चल रहे हो उसके अंदर आप देख रहे हो कि आपकी जो मेन स्केल की रीडिंग है वो कितनी है, 2.1 है।
कितनी है? 2.1 सेंटीमीटर है, मतलब 2 सेंटीमीटर और उसके बाद में एक सेक्शन और हो गया तो 2.1 सेंटीमीटर आपकी मेन स्केल की रीडिंग है, राइट। सबको आ गया समझ में? ठीक है। फिर उसके बाद में क्या करते हैं हम लोग, ये देखते हैं कि हमारे वर्नियर स्केल का कौन सा मार्क मेन स्केल के किसी पर्टिकुलर मार्क से कोइंसाइड कर रहा है, ठीक है। तो हम लोग नंबरिंग स्टार्ट करते हैं। ये है 0, ये है 1, ये है 2, ये है 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 और 0। इस तरीके से नंबरिंग दी हुई होती है। तो आप अगर गौर से देखोगे ना तो आप देखोगे कि आपका जो सेवेंथ सेक्शन है ये मेन स्केल से कोइंसाइड कर रहा है, ये आपका कोइंसाइडिंग सेक्शन है, ये आपका कोइंसाइडिंग मार्क है, ठीक है, कोइंसाइडिंग मार्क है। तो आपको इसी चीज को नोटिस करना होता है बेटा, इसी चीज को नोटिस करना होता है। तो आप क्या करते हो, जो आपका कोइंसाइडिंग मार्क है, कोइंसाइडिंग मार्क है, ठीक है, इसको हम बोलेंगे वर्नियर स्केल रीडिंग, इसको अपन बोलेंगे वर्नियर स्केल की रीडिंग। इसको ही आप किससे मल्टीप्लाई कर देते हो, इसको ही आप लीस्ट काउंट से मल्टीप्लाई कर देते हो और इस तरीके से आपकी फाइनल रीडिंग आ जाती है। इस तरीके से आपकी फाइनल रीडिंग आ जाती है। तो आप नोटिस करोगे कि यार हमने जो एग्जाम्पल लिया है वहां पर हमारा जो कोइंसाइडिंग मार्क है, वहां पर हमारा जो कोइंसाइडिंग मार्क है या जो हमारी वर्नियर स्केल की रीडिंग है वो कितनी है, 7 है। कितनी है, 7। और लीस्ट काउंट हम ऑलरेडी निकाल चुके थे, लीस्ट काउंट हमने ऑलरेडी निकाल लिया था, A minus B divided by A multiplied by main scale division. तो हम सबकी वैल्यू रखेंगे, तो A की वैल्यू थी 10 माइनस B की वैल्यू थी 9 divided by 9 multiplied by vernier scale, main scale division था आपका कितना, 0.1 सेंटीमीटर। तो ये आ जाएगा 0.01 सेंटीमीटर। ये हम ऑलरेडी निकाल चुके थे जो एग्जाम्पल हम लोग ले रहे हैं, ठीक है। आपको जब क्वेश्चन दिया जाएगा तो आपको कोई भी वैल्यू दी जा सकती है, आपको ए कुछ भी दिया जा सकता है, आपको बी कुछ भी दिया जा सकता है। आप उन दोनों को यूज करके लीस्ट काउंट निकालोगे, वो लीस्ट काउंट मैंने यहां पर निकाला है, हमने जो एग्जाम्पल के तौर पर यहां पर लिया है। तो लीस्ट काउंट कितना आ रहा है आपका, 0.01 सेंटीमीटर आ रहा है। तो हमारा जो एग्जाम्पल हम लोगों ने लिया है, जो डायग्राम आपको दिख रहा है, तो वहां पर आपको फाइनल रीडिंग कितनी नजर आएगी, तो वहां पर आपको फाइनल रीडिंग जो नजर आएगी, जो आपको फाइनल रीडिंग नजर आएगी वो कितनी नजर आएगी? मेन स्केल की रीडिंग है आपकी 2.1 प्लस कोइंसाइडिंग सेक्शन है आपका 7 और इसको आप मल्टीप्लाई कर दोगे 0.01 सेंटीमीटर से, तो आपकी फाइनल रीडिंग आ जाएगी 2.17 सेंटीमीटर। ये आपका फाइनल आंसर आना चाहिए। आया सभी बच्चों को समझ में? तो एक बार फिर से रिवाइज करूँ, एक बार मुझे सारे के सारे बच्चे बताएँगे पूरा प्रोसीजर समझ में आया? पूरा प्रोसीजर समझ में आया स्टेप बाय स्टेप? जैसे ही आपको वर्नियर कैलिपर्स के बारे में बात करी जाएगी, सबसे पहले क्या नोटिस करना है, कितने वर्नियर स्केल डिवीजन कितने मेन स्केल डिवीजन से कोइंसाइड कर रहे हैं, मतलब ए और बी की वैल्यू आपको फाइंड आउट करनी है। फिर ए और बी की मदद से आप दो चीजें फाइंड आउट कर सकते हो, आपको वर्नियर स्केल डिवीजन की साइज पूछी जा सकती है, वो आप फाइंड आउट कर सकते हो, और आपको लीस्ट काउंट पूछा जा सकता है, वो आप फाइंड आउट कर सकते हो, ठीक है, ए और बी की मदद से। और जैसे आपके पास में लीस्ट काउंट आ गया, आप चाहो तो मेजरमेंट भी कर सकते हो, आप वर्नियर कैलिपर्स को यूज करके फाइनल रीडिंग भी फाइंड आउट कर सकते हो, राइट। तो एक काम करते हैं, अपन एक एग्जाम्पल लेते हैं। भाई एक एग्जाम्पल तो हमने ये वाला ले लिया, एक और एग्जाम्पल लेते हैं ताकि आपको पूरा का पूरा प्रोसीजर मैं एक बार न्यूमेरिकल के थ्रू एक्सप्लेन कर दूँ, राइट। तो हम लोग न्यूमेरिकल के थ्रू एक एग्जाम्पल लेके न्यूमेरिकल के थ्रू हम लोग इसको समझने की कोशिश करते हैं, राइट। ठीक है, ठीक है, चलो एक सेकंड, एक सेकंड, एक सेकंड रुको, मैंने गलत ले लिया, एक सेकंड रुको, एक सेकंड रुको, एक एग्जाम्पल लेते हैं। यहाँ पर एक ब्लैंक पेज ले लेते हैं, ब्लैंक पेज ले लेते हैं। तो यहाँ पर आपको थोड़ा सा मैं एक्सप्लेन करने की कोशिश करता हूँ, राइट। ठीक है, फाइनल रीडिंग जो है वो एक बार वापस से बताता हूँ, राइट। चलो, तो सबसे पहले आपको कहा गया है क्वेश्चन के अंदर, सबसे पहले कहा गया है क्वेश्चन के अंदर, if, if, if eight main scale divisions, if eight main scale divisions coincide with, coincide with 10 vernier scale divisions। आपसे बोला गया है कि आपके 8 मेन स्केल डिवीजन्स जो है, थोड़ा सा मैं इसको नीचे लिखता हूं आपको दिख जाए सबको। आपको कहा गया है कि 8 मेन स्केल डिवीजन्स जो हैं वो कोइंसाइड कर रहे हैं विथ 10 वर्नियर स्केल डिवीजन्स। ठीक है, आपसे पूछा गया है find, find, find the size of, find the size of each vernier scale division if one main scale division is equals to, if one main scale division is equals to 0.2 सेंटीमीटर। अगर आपका एक मेन स्केल डिवीजन 0.2 सेंटीमीटर का है तो आपको फाइंड आउट करना है कि वर्नियर स्केल डिवीजन की साइज कितनी होगी। अब देखो ध्यान से सुनो, मैंने आपको बोला था कि सबसे पहले आपको क्या नोटिस करना है, आपको ये नोटिस करना है कि कितने मेन स्केल डिवीजन कितने वर्नियर स्केल डिवीजन आपस में कोइंसाइड कर रहे हैं। तो मैंने आपको बताया था सबसे पहले आपको नोटिस करना है कि कितने वर्नियर स्केल डिवीजन्स कोइंसाइड कर रहे हैं कितने मेन स्केल डिवीजन्स के साथ। ये सबसे पहले नोटिस करना था आपको। तो यहां पे क्वेश्चन आपने पढ़ा, आपने देखा कि यार हमारे 10 मेन स्केल डिवीजन्स आठ, सॉरी 10 वर्नियर स्केल डिवीजन्स जो हैं वो 8 मेन स्केल डिवीजन्स के साथ में कोइंसाइड कर रहे हैं। तो हमें पता पड़ गया, हमें पता पड़ गया कि हमारा ए कितना है और हमें पता पड़ गया हमारा बी कितना है। दोनों चीजें हमें पता पड़ गई, दोनों चीजें हमें पता पड़ गई। और जैसे ही हमें ए और बी पता पड़ गया, हम लोग क्या निकाल सकते हैं, हम लोग निकाल सकते हैं size of vernier scale division. कैसे निकालते थे हम? सिंपली बी को ए से डिवाइड कर देते थे और मेन स्केल डिवीजन से मल्टीप्लाइड कर दिया करते थे। तो हो गया हमारा काम। बी कितना दे रखा है हमें, 8 दे रखा है, ए कितना दे रखा है, 10 दे रखा है, और मेन स्केल डिवीजन की साइज कितनी दे रखी है, 0.2 सेंटीमीटर दे रखी है। तो ये हो जाएगा आपका 1.6, उसको 10 से डिवाइड करोगे तो 0.16 सेंटीमीटर ये आपका क्या आ जाएगा, हर, हर वर्नियर स्केल डिवीजन की साइज आ जाएगी आपके पास। अब अगर आपसे पूछा जाए कि find least count, find least count, अगर आपसे लीस्ट काउंट भी पूछा जाए तो आप क्या करोगे? अगर आपसे पूछा जाए कि लीस्ट काउंट कितना है तो आप क्या करोगे? तो आप दो काम कर सकते हो। मैंने बताया था, एक तो आप लीस्ट काउंट निकाल सकते हो कैसे, जो आपका मेन स्केल डिवीजन है उसमें से वर्नियर स्केल डिवीजन को क्या कर दो, माइनस कर दो। तो आपका मेन स्केल डिवीजन कितना दे रखा है, 0.2 सेंटीमीटर दे रखा है, और इसमें से आप माइनस कर दो 0.16 सेंटीमीटर को, तो आपका आंसर आ जाएगा कितना, आपका आंसर आ जाएगा 0.2 में से 0.16 चला गया, तो your answer would be 0.04 centimetre. ये आपका लीस्ट काउंट हो जाएगा, ये आपका लीस्ट काउंट हो जाएगा। तो एक तो तरीका ये है, ये आपका फर्स्ट मेथड है, राइट, ये आपका फर्स्ट मेथड है। और एक मैंने आपको डायरेक्ट फॉर्मूला बताया था, जो हमारा सेकंड मेथड है उसमें हम लोग क्या लगाएंगे, डायरेक्ट फॉर्मूला लगाएंगे कि हमारा जो लीस्ट काउंट होता है वो किसके बराबर होता है, A minus B divided by A multiplied by main scale division. तो हमें ए पता है कितना है, 10 है, बी पता है कितना है, 8 है, divided by A मतलब 10 multiplied by main scale division that is 0.2 centimetre. तो यहां से भी हमारा आंसर कितना आएगा, 2 divided by 10 multiplied by 0.2 centimetre. तो यहां से भी हमारा आंसर आ जाएगा 0.04 सेंटीमीटर। अब मुझे बताओ बच्चों, समझ में आया या नहीं आया? मैं देख रहा हूं कि मैक्सिमम बच्चे मेरे साथ साथ में आंसर कर रहे हैं, तो ये क्लियरली शो करता है कि मैक्सिमम बच्चों को ये प्रोसीजर अच्छे से समझ में आ रहा है, एकदम अच्छे से समझ में आ रहा है। इसके अंदर किसी को कोई भी प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए, ठीक है, ठीक है। अब देखो बेटा, जब रीडिंग ली जाती है तो आपको क्या-क्या दिया जाता है? तो आपको कहा गया है कि when, when a spherical ball, when a spherical ball is fixed between, between jaws, इसके दो जो, दोनों जॉज हैं उसके बीच में अगर एक स्फेरिकल बॉल को फिक्स किया जाता है तो आपको कहा जाता है कि मेन स्केल की जो रीडिंग है वो कितनी आती है, तो मेन स्केल की रीडिंग आ जाती है आपकी 3.2 आ जाती है। अब ये आपको लिख के भी दिया जा सकता है और ये आपको डायग्राम बना के भी दिया जा सकता है, ठीक है। जैसे मैंने यहां पर क्वेश्चन में लिख के बता दिया कि मेन स्केल की रीडिंग कितनी आ जाती है, 3.2, मतलब 3.2 के बाद में आपका वर्नियर स्केल स्टार्ट होता है। तो डायग्राम बना के भी आपको दिया जा सकता है। इसके ऊपर ढेर सारे क्वेश्चन अपन सॉल्व करेंगे हमारी लाइव डीपीपी के अंदर, ठीक है ना। अभी यहां पर तो हम लोग सिर्फ और सिर्फ समझेंगे इस चीज को, लाइव डीपीपी में आप चिंता मत करो, बहुत सारे क्वेश्चन है हमारे वर्नियर कैलिपर्स के ऊपर, इसीलिए सारे के सारे बच्चे लाइव डीपीपी के अंदर जरूर एनरोल कर लेना। लिंक आपको मिलेगी लाइव चैट के अंदर, मैंने पिन करवा रखी, राइट। तो मेन स्केल की रीडिंग आपको कितनी दे रखी है बेटा, 3.2 दे रखी है। लिख के भी दिया जा सकता है, डायग्राम बना के भी दिया जा सकता है, कोई चिंता करने की जरूरत नहीं है। और आपको बोला गया है एंड, एंड आपको बोला गया है, आपको बोला गया है fourth vernier scale division coincide with fourth vernier scale division coincide with main scale division. आपको ऑलरेडी बता दिया गया है कि जो चौथा वर्नियर स्केल मार्क है वो मेन स्केल के किसी मार्क से कोइंसाइड कर रहा है, बाकी कोई भी नहीं करेगा, एक ही कोइंसाइड करेगा, आप देखना, राइट। तो बताओ फाइनल रीडिंग कितनी होगी, तो बताओ फाइनल रीडिंग कितनी होगी, ये आपसे पूछा गया है। तो मैंने आपको बताया था फाइनल रीडिंग कैसे निकालते हैं अपन बेटा। फाइनल रीडिंग निकालने का तरीका मैंने बताया था कि हम सबसे पहले तो क्या करते हैं, हम सबसे पहले तो मेन स्केल की रीडिंग को नोट कर लेते हैं। फिर प्लस जो हमारा वर्नियर स्केल का रीडिंग है, ठीक है, उसको हम लोग किससे मल्टीप्लाई कर देते हैं, लीस्ट काउंट से मल्टीप्लाई कर देते हैं। That's it, बस इतना सा काम करना है। तो हमें सारी चीजें दे दी गई है, मेन स्केल की रीडिंग दे दी गई है हमें 3.2, कौन सा मार्क कोइंसाइड कर रहा है, फोर्थ, और लीस्ट काउंट कितना है आपका 0.04 सेंटीमीटर है। तो आपका आंसर आ जाएगा 3.2 मल्टी 3.2 प्लस 3.2 प्लस करोगे तो कितना आ जाएगा, 4 इंटू 0.4 करोगे तो 0.16 आ जाएगा, राइट। तो आपका फाइनल आंसर आ जाना चाहिए 3.36 centimetre. This should be your final answer. अब मुझे बताओ कॉन्फिडेंस आया या नहीं आया? और अभी तो चिंता मत करो यार, मैं तुम्हें इतने सारे क्वेश्चंस करवाऊंगा ना लाइव डीपीपी के अंदर, जो डिफरेंट सिनेरियो है कि सर जीरो एरर आने पर क्या करेंगे, जीरो एरर को कैसे करेक्ट करते हैं, राइट, ठीक है। और भी बहुत सारे क्वेश्चंस बनते हैं वर्नियर कैलिपर्स के ऊपर, तो जो डिफरेंट कैटेगरी ऑफ क्वेश्चंस हैं वो हम लोग हमारी लाइव डीपीपी के अंदर डेफिनेटली लेने वाले हैं, right. So is it clear बच्चों? मैं देख रहा हूं आज क्लास के अंदर थोड़ा सा जोश कम है, तुम लोगों ने शेयर वेयर नहीं किया मतलब आज की क्लास को, है ना, है 200 का आंकड़ा भी नहीं छूने दे रहे हो आज क्लास को। फटाफट से शेयर करो, हम लोग आगे दो इंस्ट्रूमेंट्स और पढ़ने वाले हैं। जल्दी से लाइक करो सारे के सारे बच्चे, जल्दी से शेयर करो। मतलब यूट्यूब को भी पता पड़ना चाहिए ना कि यार कुछ बहुत अच्छा यहाँ पर चल रहा है, कुछ वाकई बच्चों के लिए फायदेमंद जो क्लास हो सकती है वो यहाँ पर चल रही है, तो क्यों ना इस क्लास को ज्यादा से ज्यादा बच्चों को रिकमेंड करा जाए, राइट। तो ये कब होगा, यूट्यूब को कब पता चलेगा? यूट्यूब एक एल्गोरिदम है, उसको कब पता चलेगा? जब आप लोग इसको ज्यादा से ज्यादा संख्या के अंदर शेयर करने लगेंगे, आप कमेंट्स के अंदर ज्यादा से ज्यादा मेरे साथ में इंटरेक्ट करेंगे, राइट। तो सभी बच्चे एक बार अच्छा वाला शाउट आउट देंगे यहां पर, सारे बच्चे जिनको समझ में आ रहा है अच्छे से एकदम एक एक चीज क्लियर है, पूरा का पूरा जो लाइव चैट है ना वो लाल पीला हो जाना चाहिए आपके कमेंट से। जल्दी फटाफट से हम लोग पढ़ेंगे हमारे नेक्स्ट इंस्ट्रूमेंट के बारे में देन, राइट। चलो आगे चलते हैं, आगे चलते हैं। तो ये वर्नियर कैलिपर्स वाला काम हो गया। वर्नियर कैलिपर्स क्या होता है, वर्नियर कैलिपर्स का लीस्ट काउंट कैसे फाइंड आउट किया जा सकता है और वर्नियर कैलिपर्स के अंदर रीडिंग कैसे ली जाती है, यही चीज आपको ध्यान में रखनी है। इसको बहुत ज्यादा डिटेल में पढ़ने की जरूरत नहीं है। इसी के ऊपर आपके डिफरेंट डिफरेंट न्यूमेरिकल्स बनते हैं जिनको हम लोग लाइव डीपीपी के अंदर कंसीडर करने वाले हैं। अब आते हैं हम लोग हमारे नेक्स्ट इंस्ट्रूमेंट के ऊपर। ये है हमारा next instrument which is called screw gauge, right, या Screw Gauge भी बोला जाता है इसको, राइट। दोनों तरीके से प्रोनाउंस कर सकते हो।
ये आपका स्क्रू बेस्ड इंस्ट्रूमेंट है। स्क्रू बेस्ड इंस्ट्रूमेंट का मतलब क्या होता है कि इसके अंदर एक स्क्रू मैकेनिज्म इन्वॉल्व होती है। सर स्क्रू मैकेनिज्म क्या होती है? आप सभी लोगों को पता है क्या होती है। आप सभी लोगों ने कभी ना कभी दीवार के अंदर जरूर स्क्रू जो है वो डाला होगा। तो स्क्रू मैकेनिज्म का मतलब क्या होता है कि स्क्रू को जब आप क्या करते हो, रोटेट करते हो, घुमाते हो, तो वो आपको हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन के अंदर मूव करता हुआ नजर आता है। This is called screw mechanism. When you rotate your screw, it move either back and forth in horizontal direction. ये बहुत इंपॉर्टेंट है। तो आपका Screw Gauge हो गया या फिर आपका Spherometer हो गया, ये दोनों ही इंस्ट्रूमेंट्स जो होते हैं वो स्क्रू बेस्ड इंस्ट्रूमेंट होते हैं। और ध्यान रखना बच्चों, जितने भी स्क्रू बेस्ड इंस्ट्रूमेंट होते हैं उन सभी के लिए आप सबसे पहले क्या फाइंड आउट करते हो, पिच फाइंड आउट करते हो। क्या फाइंड आउट करते हो? पिच फाइंड आउट करते हो, राइट। तो यहां पर जो सबसे पहली चीज हमें फाइंड आउट करनी है वो है पिच ऑफ स्क्रू, राइट। हमें क्या फाइंड आउट करना है कि जो हमारा स्क्रू यहां पर इन्वॉल्व है उसकी पिच कितनी होगी। अब पिच का मतलब क्या होता है? पिच का मतलब क्या होता है बेटा? डिस्टेंस। पिच का मतलब होता है distance moved by, distance moved by screw in one circular rotation, in one complete rotation. एक पूरा का पूरा रोटेशन आप कंप्लीट करवा देते हो तो उतनी देर में आपने स्क्रू को घुमाया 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 घुमाया, एक पूरा रोटेशन कंप्लीट करवा दिया। तो एक रोटेशन कंप्लीट करवाने के दौरान आपका स्क्रू कितना डिस्टेंस मूव करता है उसी को क्या कहा जाता है? पिच कहा जाता है। अब आप बोलोगे कि सर हम जब एक रोटेशन करवाते हैं तब तो पिच बहुत ही कम चलता है, हम तो मेजर ही नहीं कर पाते कि एक रोटेशन के अंदर वो कितने डिस्टेंस चल रहा है, बहुत कम डिस्टेंस मूव चलता है, राइट। तो हम लोग क्या करते हैं, एक रोटेशन ना करवा के हम लोग दूसरे तरीके से फाइंड आउट करते हैं। हम लोग क्या करते हैं, हम लोग टोटल डिस्टेंस, हम लोग टोटल डिस्टेंस मूव्ड बाय, हम लोग total distance moved by screw find out कर लेते हैं। अब ये टोटल डिस्टेंस कितनी है? अब की बार हम लोग एक रोटेशन नहीं करवा रहे, अब की बार हम लोग ढेर सारे रोटेशन करवा रहे हैं। एक बार, दो बार, तीन बार, चार बार, पांच बार, दस पंद्रह बार आप रोटेट करवा दो, अच्छा खासा आपका स्क्रू जो है वो डिस्टेंस मूव कर लेगा। अब आप आसानी से मूव कर सकते हो। तो rather than one complete rotation हम लोग ढेर सारे रोटेशन यहां पर कंप्लीट करवाते हैं। और फिर हम लोग स्क्रू की पिच कैसे फाइंड आउट करते हैं, हम लोग टोटल डिस्टेंस को डिवाइड कर देते हैं Number of, number of complete rotation. तुमने टोटल कितने रोटेशंस कंप्लीट करवाए हैं उससे आप क्या कर देते हो, इसको डिवाइड कर देते हो। तो जब भी आपको Screw Gauge के ऊपर क्वेश्चन पूछा जाएगा ना बेटा, जब भी सबसे पहले नोटिस करना आपसे पिच निकलवाई जाएगी सबसे पहले। जैसे एक एग्जांपल लेते हैं, मैंने कहा एग्जांपल के अंदर मैंने कहा कि व्हेन, मैंने कहा when, when screw of, when screw of screw gauge is, is rotated, is rotated, uh, इसको अपन ले लेते हैं ट्वेंटी टर्न्स, ट्वेंटी टर्न्स, ठीक है, twenty rotations, twenty complete rotations, twenty complete rotations, ठीक है। आपने एक स्क्रू वॉच लिया, राइट, और आपने इसका जो स्क्रू है ये रहा, यहां पर देखो, यहां पे मैंने अप एंड डाउन का निशान भी बना रखा है, तो यहां से पकड़ के आप इसको क्या करते हो, रोटेट करवाते हो, ठीक है ना, ठीक है। और जो बाकी चीजें हैं वो आपको मैं अभी धीरे-धीरे समझा दूंगा। ये आपका एक सर्कुलर स्केल बना हुआ है यहां पर, राइट, ऐसा एक सर्कुलर स्केल बना हुआ है। तो इस सर्कुलर स्केल के ऊपर आपकी कुछ मार्किंग्स बनी हुई होती है और ये आपका पिच स्केल होता है, मतलब इसके ऊपर आपको पता पड़ जाता है कि आपका जो स्केल है वो हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में कितना चल रहा है। आप जैसे सर्कुलर स्केल को रोटेट करोगे, पिच को रोटेट, स्क्रू को रोटेट करोगे, तो इस पिच स्केल के ऊपर आपको मूवमेंट होते हुए नजर आएगी। आपका कितना स्क्रू आगे या पीछे हो रहा है वो आपको यहां से पता चल जाए। तो क्वेश्चन में आपको दे रखा होगा बेटा, क्वेश्चन में आपको दे रखा होगा कि जब स्क्रू को रोटेट किया जाता है बाय ट्वेंटी कंप्लीट रोटेशंस, कितने रोटेशंस कंप्लीट करवा दिए तुमने, ट्वेंटी कंप्लीट रोटेशंस करवा दिए, ठीक है, बीस रोटेशन आपने करवा दिए। आपसे बोला जाता है screw moves by, screw moves by a distance of, by a distance of twenty millimetre. कितनी डिस्टेंस चल जाता है ये, ट्वेंटी मिलीमीटर चल जाता है। तो आपसे पूछा गया है कि find, find pitch of screw, बताओ इस स्क्रू की पिच कितनी होगी, ये आपको फाइंड आउट करना है। कैसे फाइंड आउट करोगे, ये तो बहुत आसान है। आपको सर ने डायरेक्ट बताया था कि या तो आपको कह दिया जाएगा कि एक रोटेशन में कितनी डिस्टेंस चल रहा है, डायरेक्ट बता दिया पिच, या फिर आपको कुछ नंबर ऑफ रोटेशंस दिए हुए होंगे और आपको टोटल डिस्टेंस दी हुई होगी। आप बड़ी आसानी से पिच फाइंड आउट कर सकते हो। तो यहाँ पर जैसे आप पिच फाइंड आउट करोगे तो आप क्या करोगे, टोटल डिस्टेंस जो है उसको आप किससे डिवाइड कर दोगे, टोटल डिस्टेंस को आप डिवाइड कर दोगे नंबर ऑफ, नंबर ऑफ रोटेशंस से। तो सब कुछ आपको दिया हुआ है बेटा यहाँ पर। टोटल डिस्टेंस कितनी चली, 20 मिलीमीटर, और कितने रोटेशंस के अंदर, 20 रोटेशंस के अंदर। 20 से 20 कैंसिल आउट हो जाएगा। आप देखोगे कि पिच ऑफ स्क्रू कितना आ जाएगा आपका, 1 मिलीमीटर आ जाएगा। तो बहुत ज्यादा चांसेस है बेटा NEET के अंदर आपसे जो क्वेश्चन पूछा जाएगा उसमें आपसे पिच ऑफ स्क्रू पूछा जाएगा, बहुत ज्यादा चांसेस है। कर लोगे सारे के सारे बच्चे, निकाल लोगे सारी की सारी चीजें। अब Screw Gauge को यूज कैसे किया जाता है, तो बेटा जिस भी चीज की थिकनेस हमें फाइंड आउट करनी है उसको हम लोग क्या करते हैं, इसके बीच में रखते हैं, यहां पर इसके बीच में रखते हैं, और हमारा जो स्क्रू है उसको रोटेट करते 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 एक ऐसी पोजीशन पर ले आते हैं कि हमारा जो ऑब्जेक्ट है वो स्टड और स्क्रू इन दोनों के जस्ट बीच में क्या हो जाए, फिक्स हो जाए। एक कट करके आवाज आती है जब आप Screw Gauge को यूज करते हो तो आपको आवाज आती है कि हाँ भाई साहब अब इससे ज्यादा स्क्रू जो है वो रोटेट नहीं हो सकता, इससे ज्यादा स्क्रू जो है वो मूव नहीं कर सकता। तो जिस भी ऑब्जेक्ट की थिकनेस आपको फाइंड आउट करनी है उसको आप क्या करते हो, इन दोनों के बीच में, स्टड और स्क्रू इन दोनों के बीच में क्या कर देते हो आप, फिक्स कर देते हो। और फिक्स करने के बाद में आप यहां पर देखते हो, इस जगह पर देखते हो आप, इस जगह पर आपको आपकी रीडिंग नजर आएगी। कैसे लेते हैं हम लोग रीडिंग, तो फाइनल रीडिंग लेने का मैं तरीका बताता हूं। तो जैसे मैंने क्या करा, एक एग्जाम्पल के तौर पर एक बॉल ली और इस बॉल को मैंने क्या कर दिया, फिक्स कर दिया। इस बॉल को मैंने क्या कर दिया, फिक्स कर दिया, ठीक है। और फाइनली जो मेरी रीडिंग आ रही है वो मुझे कहां पर दिखाई देगी, मेरी रीडिंग जो है वो मुझे इस जगह पर दिखाई देगी। तो ये वाला जो पोर्शन है इसको मैं थोड़ा सा जूम आउट करके आपको बता देता हूं, थोड़ा सा एनलार्ज करके मैं आपको बता देता हूं। इस तरीके का आपको यहां पर रीडिंग नजर आएगा, ठीक है ना। अब इसको, इसको, इसको लेते कैसे, मतलब रीडिंग फाइनली हमें लिखनी कैसे है, ठीक है ना। तो बेटा सबसे पहले तो हम लोग क्या करेंगे, सबसे पहले तो हम लोग हमारा लीस्ट काउंट फाइंड आउट करेंगे। सबसे पहले तो क्या फाइंड आउट करेंगे हम लोग, लीस्ट काउंट फाइंड आउट करेंगे। और लीस्ट काउंट फाइंड आउट करना बहुत आसान है। कैसे फाइंड आउट करते हैं, हम लोगों ने पिच ऑफ स्क्रू ऑलरेडी निकाल रखी है, हम लोगों ने पिच ऑफ स्क्रू जो है वो ऑलरेडी निकाल रखी है। अब हम इसको किससे डिवाइड करेंगे, अब हम इसको किससे डिवाइड करेंगे, पिच ऑफ स्क्रू को हम लोग इसको डिवाइड करेंगे किससे, हमारे number of circular scale divisions से, number of circular scale divisions से।
हमारा जो सर्कुलर स्केल है उसके ऊपर कितने डिविजन्स बने हुए हैं उससे हम लोग क्या कर देंगे, इसको डिवाइड कर देंगे। तो हमें पता पड़ जाएगा कि एक्चुअल में हमारे इस Screw Gauge का लीस्ट काउंट कितना होना चाहिए। तो जैसे एग्जाम्पल लेते हैं, एग्जाम्पल लेते हैं हम, अभी अभी मैंने आपको बताया था एग्जाम्पल के अंदर कि जो पिच ऑफ स्क्रू है, जो पिच ऑफ स्क्रू है वो तो अभी अभी हमने निकाली थी, कितनी थी, जीरो पॉइंट कितनी थी, वन मिलीमीटर थी। कितनी, वन मिलीमीटर या फिर जीरो पॉइंट वन सेंटीमीटर भी लिख सकते हो। अभी अभी निकाला था, पिछला ही एग्जाम्पल ले लेते हैं अपन, राइट। और हमें दे रखा है number of circular scale division, हमें दे रखा है number of circular scale divisions, ये भी हमें दे रखा है, ठीक है, कि कितने डिविजन्स हैं सर्कुलर स्केल के ऊपर। कह रखा है भाई साहब हंड्रेड डिविजन्स बने हुए हैं, सौ डिविजन्स बने हुए हैं। तो आपको फाइंड आउट करना है कि बताओ इसका लीस्ट काउंट कितना होगा। बड़ी आसानी से फाइंड आउट कर लोगे। आप बोलोगे सर इसका लीस्ट काउंट आपने बताया था जो पिच ऑफ स्क्रू है यानी कि 0.1 सेंटीमीटर, इसी को हम किससे डिवाइड कर देंगे, 100 से डिवाइड कर देंगे, तो हमारा आंसर आ जाएगा least count that is 0.001 centimetre. ठीक है, अगर आप मिलीमीटर के अंदर लिखना चाहोगे तो आप वन मिलीमीटर को हंड्रेड से डिवाइड कर दोगे तो ये आ जाएगा zero point zero one millimetre. देखो लीस्ट काउंट जितना कम है ना तुम्हारा इंस्ट्रूमेंट उतना ही ज्यादा प्रिसाइज है, मतलब तुम उतनी छोटी वैल्यू को आप मेजर कर सकते हो। तो ये चीज हमें समझ में आ गई कि यार लीस्ट काउंट कैसे निकाला जाता है। And once we have least count, हम फाइनल रीडिंग लेना आसानी से सीख सकते हैं। तो बेटा फाइनल रीडिंग किस तरीके से ली जाती है मैं आपको बताता हूं फाइनल रीडिंग किस तरीके से ली जाती है। तो फाइनल रीडिंग लेने के लिए अगर हमें फाइनल रीडिंग लेनी है तो हमें गौर से देखना है कि हमारी क्या सिचुएशन बन रही है। ठीक है, तो हम सबसे पहले तो हमारे पिच स्केल की रीडिंग लेते हैं या मेन स्केल की रीडिंग लेते हैं। मेन स्केल की रीडिंग का मतलब है ये वाली रीडिंग, ये है हमारा पिच स्केल, तो इसकी हम लोग रीडिंग लेंगे, राइट। तो ये कहलाता है आपका पिच स्केल, राइट। तो इसकी हम लोग रीडिंग लेंगे। तो सबसे पहले हम लोगों ने नोटिस किया कि हमारे पिच स्केल की रीडिंग कितनी है, ये हम लोगों ने नोटिस किया। ठीक है, पिच स्केल की रीडिंग को हम लोग किससे मल्टीप्लाई कर देंगे, हमारी पिच से मल्टीप्लाई कर देंगे। ये सबसे पहला काम करना है।
कितनी रीडिंग आई और उसको हम लोगों ने किससे मल्टीप्लाई कर दिया, पिच से मल्टीप्लाई कर दिया। ठीक है, तो हम देखेंगे हमारी रीडिंग आएगी वन टू थ्री फोर, ये फाइव लिखा हुआ है और ये सिक्स और ये सेवन। तो हमने जो एग्जाम्पल लिया है उस एग्जाम्पल के अंदर, हमारा जो एग्जाम्पल है उसके अंदर जो पिच स्केल की रीडिंग है, इसको मैं लिख रहा हूं पी एस आर, तो वो कितनी नजर आ रही है हमें, सेवन नजर आ रही है। हमारे एग्जाम्पल के अंदर पिच कितना आ रहा था, हमारे एग्जाम्पल के अंदर पिच आ रहा था आपका वन मिलीमीटर। ठीक है, तो हमने सबसे पहले क्या करा, पिच स्केल की जो रीडिंग है उसको पिच से मल्टीप्लाई कर दिया। ये पहला काम करना है, ये पहला काम करना है। ठीक है, फिर दूसरा काम क्या करना है हमें, दूसरा काम क्या करना है, हमें इसमें ऐड करना है। क्या ऐड करना है हमें इसमें, हमें ऐड करना है सर्कुलर स्केल रीडिंग। हमें सर्कुलर स्केल रीडिंग इसको हमें किससे मल्टीप्लाई करना है, इसको हमें मल्टीप्लाई करना है किससे, लीस्ट काउंट से। किससे मल्टीप्लाई करना है, लीस्ट काउंट से इसको मल्टीप्लाई करना है। सर्कुलर स्केल रीडिंग को हम लोग शॉर्ट में लिख देंगे सी एस आर। तो अभी जो एग्जाम्पल आपको नजर आ रहा है डायग्राम के अंदर, तुम नोटिस करो सर्कुलर स्केल के ऊपर ये जो स्केल है ना, ये है आपका सर्कुलर स्केल, ये जो स्केल है ये है आपका सर्कुलर स्केल। तो आप देखो इसके ऊपर कितनी रीडिंग आ रही है, तो आप देखोगे ट्वेंटी, ट्वेंटी वन, ट्वेंटी टू, ये वाली रीडिंग लेनी है हमें, तो ये वाली रीडिंग आ रही है आपकी ट्वेंटी थ्री। तो ट्वेंटी थर्ड मार्क जो है वो हमारे पिच स्केल से क्या कर रहा है, कोइंसाइड कर रहा है। तो ये हमारी हो जाएगी सर्कुलर स्केल की रीडिंग। तो जो एग्जाम्पल हम लोगों ने लिया है उसमें सर्कुलर स्केल की रीडिंग कितनी आ रही है बेटा, ट्वेंटी थ्री आ रही है। और लीस्ट काउंट हमने अभी अभी निकाला था, कितना था, जीरो पॉइंट जीरो वन मिलीमीटर था। तो हमारी फाइनल रीडिंग कितनी हो जानी चाहिए, अब तो आप लिख ही लोगे, फाइनल रीडिंग कितनी हो जानी चाहिए। सबसे पहले हमने पिच स्केल की रीडिंग उठाई, that is seven, इसको मल्टीप्लाई कर दिया पिच से, that is वन मिलीमीटर। फिर इसमें ऐड किया क्या, सर्कुलर स्केल की रीडिंग, that is twenty three, और इसको मल्टीप्लाई कर दिया लीस्ट काउंट से, that is zero point zero one millimetre. तो आपका फाइनल जो आंसर आएगा, जो आपका फाइनल आंसर आएगा वो कितना आ जाएगा बेटा, जब इसको काउंट करोगे तो ये आ जाएगा आपका seven point two three millimetre. ये आपका फाइनल आंसर आ जाना चाहिए। एक बार मैं फिर से एक्सप्लेन करूंगा सारी की सारी चीजें, बट फिर भी फिर भी जिन बच्चों को समझ में आ चुका है वो एक बार कमेंट्स कर दो। मुझे पता है एक बार दोबारा से रिपीट करना पड़ेगा मुझे, और कोई दिक्कत नहीं है उसके अंदर, एक एक चीज आपको अच्छे से समझानी है, ये हमारा पूरा टारगेट है। लेकिन जिन बच्चों को पहली बार में एक एक चीज समझ में आ गई, पूरी प्रोसेस समझ में आ गई कि जब भी हमें Screw Gauge के बारे में बात करी जाएगी तो सबसे पहले पिच निकलवाया जाएगा। पिच निकलना बहुत आसान है, कितने रोटेशन में कितना डिस्टेंस आपका स्क्रू जो है वो मूव करवा कर जाता है। इसको यूज करके हम लोग सबसे पहले क्या कर लेते हैं, सबसे पहले हम लोग पिच फाइंड आउट कर लेते हैं। फिर पिच अगर हमारे पास में आ गई तो हम लोग लीस्ट काउंट फाइंड आउट कर सकते हैं। कैसे? जो पिच आई है उसको number of circular scale division, circular scale के ऊपर कितने डिविजन्स बने हुए हैं, नॉर्मली हंड्रेड डिविजन्स बने हुए होते हैं, राइट। तो हम लोगों ने number of circular scale division से पिच को डिवाइड कर दिया, हमारे पास में लीस्ट काउंट आ जाएगा। फिर फाइनल रीडिंग कैसे लिखते हैं, तो हम लोग पिच स्केल के ऊपर रीडिंग लेते हैं, जो हमारा फिक्स्ड स्केल है कि उसके ऊपर कितनी रीडिंग आ रही है उसको पिच से मल्टीप्लाई कर देते हैं। ऐसे सर्कुलर स्केल के ऊपर कितनी रीडिंग आ रही है उसको अपन लीस्ट काउंट से मल्टीप्लाई कर देते हैं, दोनों को ऐड कर देते हैं, तो ये हमारी फाइनल रीडिंग आ जाती है, राइट। तो ये चीज जो है, ठीक है, ये चीज आप लोगों को अच्छे से समझनी है। स्टेप बाय स्टेप आपको एक एक चीज जाननी है बेटा। पहला स्टेप क्या था हमारा? सबसे पहला स्टेप था हमारा कि जैसे ही हमें Screw Gauge गिवन होगा, हमें पिच पूछी जा सकती है, हमें पिच फाइंड आउट करनी है, ठीक है। तो हमें बता दिया जाएगा कि हमारे Screw Gauge के अंदर कितने कंप्लीट रोटेशन करवाने पर कितनी डिस्टेंस मूव करी जा रही है। इन दोनों इंफॉर्मेशन को यूज करके हम सबसे पहले क्या फाइंड आउट कर लेंगे, पिच फाइंड आउट कर लेंगे, राइट। फिर हमें सर्कुलर स्केल तो दिख ही रहा है, सबको दिख रहा है सर्कुलर स्केल, आपके सामने होगा सर्कुलर स्केल। क्वेश्चन में आपको बता दिया जाएगा कि सर्कुलर स्केल के ऊपर कितने डिविजन्स बने हुए हैं। तो आपको जैसे क्वेश्चन में बता दिया गया है कि सर्कुलर स्केल डिविजन्स कितने बने हुए हैं, हंड्रेड बने हुए हैं। तुमने पिच ऑलरेडी फाइंड आउट कर रखी है, तो मैंने लीस्ट काउंट निकालना बताया था, that is your second step. तुम लीस्ट काउंट कैसे फाइंड आउट करते हो, पिच को number of total circular scale division से डिवाइड कर देते हो। तो यहां पर आपने लीस्ट काउंट फाइंड आउट कर लिया। और फिर आप फाइनल रीडिंग कैसे लेते हो, तो फाइनल रीडिंग के लिए सबसे पहले तो आपको नोटिस करना होता है कि आपका जो पिच स्केल है, जो फिक्स्ड स्केल है, उसके ऊपर कितनी रीडिंग आ रही है। तो आपने देखा कि यार उसके ऊपर हमारी रीडिंग आ रही है सेवन। और फिर आपको देखना होता है कि सर्कुलर स्केल के ऊपर कितनी रीडिंग आ रही है, तो सर्कुलर स्केल के ऊपर रीडिंग आ रही है ट्वेंटी थ्री। इन दोनों को यूज करके हम लोग आसानी से फाइनल रीडिंग निकाल सकते हैं। हम लोग पिच स्केल की जो रीडिंग है उसको पिच से मल्टीप्लाई कर देते हैं और हम लोग सर्कुलर स्केल की रीडिंग को लीस्ट काउंट से मल्टीप्लाई कर देते हैं, दोनों रिजल्ट्स को हम लोग ऐड कर देते हैं और इस तरीके से हमें फाइनल रीडिंग मिल जाती, फाइनल रीडिंग मिल जाती है।
तो ये हो जाएगा बेटा हमारा screw gauge. This is your second instrument जिसके ऊपर आपसे क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं, ठीक है। अब ध्यान रखना, लाइव डीपीपी सेशन क्यों इंपॉर्टेंट है? सर इसके अंदर जीरो एरर आ जाए उसको कैसे करेक्ट करेंगे वो मैं बताऊंगा लाइव डीपीपी सेशन के अंदर, ठीक है। और इसके जो डिफरेंट डिफरेंट सिनेरियो हैं और इसके ऊपर जो डिफरेंट डिफरेंट टाइप के क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं वो मैं आपको बताऊंगा लाइव डीपीपी सेशन के अंदर। तो लाइव चैट के अंदर मैंने पिन कर रखा है बेटा, ये जो लेक्चर है ये कंप्लीट नहीं होगा, अभी आपको सिर्फ और सिर्फ कॉन्सेप्ट समझ में आया है, अभी आपको सिर्फ और सिर्फ न्यूमेरिकल्स के अंदर कैसे हथियारों को अप्लाई करना है वो समझ में आया है, लेकिन जब तक आप प्रैक्टिस नहीं करोगे तब तक आपका कॉन्फिडेंस बिल्ड नहीं होगा। सो कॉन्फिडेंस बिल्डिंग के लिए हमारा जो लाइव डीपीपी सेशन है उसको अटेंड करना बहुत ही ज्यादा जरूरी है, राइट, ठीक है। तो ये चीज आप लोगों को समझ में आ गई। अब हम बात करते हैं हमारे तीसरे इंस्ट्रूमेंट के लिए, ठीक है। तो तीसरा इंस्ट्रूमेंट कहलाता है Spherometer. ये भी स्क्रू बेस्ड इंस्ट्रूमेंट है। जो Spherometer है it is also, it is also, it is also a screw based instrument, it is also a screw based instrument, ठीक है। मतलब जैसा हमारा Screw Gauge था, ठीक है, जैसा हमारा Screw Gauge था वैसा का वैसा ही हमारा Spherometer भी है, वैसा का वैसा ही हमारा Spherometer भी है। तो एक खुशखबरी बताता हूं मैं आपको। खुशखबरी ये है बेटा कि जितने भी फॉर्मूलाज हम लोगों ने Screw Gauge के लिए पढ़े वो सारे के सारे यहां पर भी एप्लीकेबल है, एज it is applicable है। यहां पर भी सबसे पहले आपको पूछा जाएगा कि बताओ आपका जो स्क्रू है उसकी पिच कितनी होगी, तो आप एग्जैक्टली वैसे ही निकालोगे। आप टोटल डिस्टेंस को किससे डिवाइड कर दोगे, आप टोटल डिस्टेंस को डिवाइड कर दोगे किससे, नंबर ऑफ रोटेशंस से डिवाइड कर दोगे कि आपने कितने रोटेशंस करवाए हैं और आपका स्क्रू जो है वो कितना मूव कर गया। या फिर आपको डायरेक्ट दिया जाएगा distance of, distance of one complete rotation, direct आपको ये दे दिया जाएगा। दोनों तरीके से आपको इंफॉर्मेशन दी जा सकती है। तो या तो डायरेक्ट ही आपको बता दिया जाएगा कि एक रोटेशन करवाने पर आपका जो स्क्रू है वो इतना मूव कर जाता है, वही डायरेक्ट पिच हो गया, या फिर आपको टोटल डिस्टेंस दे रखी होगी, टोटल नंबर ऑफ रोटेशन दे रखे होंगे, डिवाइड करके आप आसानी से क्या निकाल सकते हो, पिच निकाल सकते हो। पहली चीज बिल्कुल सेम।
यहां पर भी दूसरी चीज जो है वो बिल्कुल सेम है, जो आपका लीस्ट काउंट होगा वो भी बिल्कुल वैसा का वैसा ही है कि लीस्ट काउंट जो होगा वो कैसे निकालते हैं अपन, हम लोग क्या करते हैं, जो पिच ऑफ स्क्रू आई है उसको हम लोग number of circular scale divisions, number of circular scale divisions से क्या कर देते हैं, डिवाइड कर देते हैं। तो ये आपका सर्कुलर स्केल बना हुआ है, देखो यहां पर ये आपका सर्कुलर स्केल बना हुआ है, राइट। तो ये आपका सर्कुलर स्केल है और इसके ऊपर कितने डिविजन्स हैं ये आपको काउंट करने हैं। नॉर्मली हंड्रेड डिविजन्स बने हुए होते हैं, लेकिन हंड्रेड की जगह कुछ और भी दिया जा सकता है, आपको उसके हिसाब से यहां पर वैल्यूज रखनी है, राइट। तो दोनों स्टेप्स तो बिल्कुल मैच कर रहे हैं हमारे। ये खुशखबरी है आप लोगों के लिए कि भले इंस्ट्रूमेंट अलग है बट फॉर्मूला सेम है। आपसे पिच पूछा जा सकता है, आप निकाल लोगे, आपसे लीस्ट काउंट पूछा जा सकता है, आप आसानी से निकाल लोगे। अब इसका जो रीडिंग लेने का तरीका है ना वो थोड़ा सा डिफरेंट है बेटा। रीडिंग लेने का तरीका बहुत ही डिफरेंट है और ये शायद आपको कोई भी नहीं बताएगा, ठीक है, ध्यान रखना। मैं थोड़ा सा सिखाने की कोशिश करता हूं, हालांकि NEET के अंदर इसकी रीडिंग से रिलेटेड क्वेश्चंस नहीं पूछे जाते, ठीक है। NEET के अंदर ज्यादा से ज्यादा आपको पिच से रिलेटेड क्वेश्चन पूछे जाएंगे Spherometer की, या ज्यादा से ज्यादा लीस्ट काउंट से रिलेटेड क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। रीडिंग से रिलेटेड क्वेश्चन नहीं पूछे जाएंगे। क्यों नहीं पूछे जाएंगे? क्योंकि उसमें फिर बहुत सारी डिटेल्स देनी पड़ती है, क्वेश्चन बहुत बड़ा बन जाता है, राइट। बट फिर भी मैं सिखा देता हूं आपको, राइट, आपके प्रैक्टिकल्स में हो सकता है काम में आ जाए, राइट। तो हम लोगों को जैसे एक एग्जांपल लेते हैं, हम लोगों को एक क्या दे रखी है, ग्लास शीट दे रखी है, ठीक है। तो ये चीज आपको नजर आ रही है यहां पर, ये चीज आपको नजर आ रही है, ये आपकी एक बहुत ही पतली ग्लास की बनी हुई क्या है, शीट है, ये आपको दे रखी है और आपको कहा गया है कि इसकी थिकनेस मेजर करो। तो आप क्या करोगे, इसको नीचे रखोगे, आपका जो Spherometer है ना उसके नीचे रखोगे और Spherometer का जो स्क्रू है उसको रोटेट करते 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 फाइनली क्या कर दोगे, बिल्कुल ग्लास शीट के क्या करवा दोगे, टच करवा दोगे, जैसा मैंने इस डायग्राम के अंदर करवा रखे, जैसा मैंने इस डायग्राम के अंदर करवा रखे। और इस कंडीशन में, इस कंडीशन में यहां पर इस जगह पर कैसे हालात बन रहे हैं इसको मैंने यहां पर शो कर रखा है इस डायग्राम के अंदर। तो आप लोगों को यह नोटिस करना है कि जब इस ग्लास शीट को तुमने नीचे रखा और Spherometer की स्क्रू को इससे जस्ट टच करवा दिया, उस कंडीशन में जो तुम्हारा लीनियर स्केल है वो किस मार्क से कोइंसाइड कर रहा है। तो आप देखोगे यहाँ पर आपका फिफ्टी फोर्थ मार्क जो है, फिफ्टी फोर्थ मार्क जो है, इससे ये कोइंसाइड कर रहा है। ये सबसे पहली चीज आपको नोटिस करनी है, ये सबसे पहली चीज आपको क्या करनी है, नोटिस करनी, ठीक है, कि फिफ्टी फोर्थ मार्क पर हमारी ग्लास शीट जो है वो फिक्स हो चुकी है। अब हमें थिकनेस फाइंड आउट करनी है, तो हम लोग कैसे फाइंड आउट करेंगे, हम लोग ग्लास शीट को हटा लेंगे। देखो मैंने यहाँ पे ग्लास शीट को क्या कर लिया, रिमूव कर लिया, ठीक है, मैंने ग्लास शीट को क्या कर लिया, रिमूव कर लिया। और अब मैं क्या करूँगा, जो मेरा Spherometer का स्क्रू है ना, उसको बिल्कुल नीचे टच करवाने की कोशिश करूँगा, बिल्कुल लेवल पर लाने की कोशिश करूँगा, बाकी तीनों के तीनों लेग्स हैं उनके, राइट। तो उसके लिए मुझे इसको रोटेट करना पड़ेगा। तो यहाँ से, यहाँ से इस जगह से यहाँ तक जाने के लिए, ये कंडीशन जो थी यहाँ से यहाँ तक जाने के लिए आपको बता दिया जाएगा कि कितने नंबर ऑफ कंप्लीट रोटेशन करवाए गए हैं, कितने नंबर ऑफ कंप्लीट रोटेशन करवाए गए हैं, ये आपको बता दिया जाएगा, ठीक है। तो मान लो आपके एन रोटेशन जो है वो कंप्लीट हो चुके हैं, मान लो आपके एन रोटेशन कंप्लीट हो चुके हैं, मतलब तुमने ग्लास शीट रखी थी, 54 पर आपका मार्क आ रहा था, फिर तुमने ग्लास शीट को हटाया और फिर रोटेट करवाना चालू करा, तो बार बार नोटिस करो 54 से घूम फिर के वापस से 54 पर आएगा एक कंप्लीट रोटेशन, फिर घूम फिर के वापस से 54 पर आएगा दो कंप्लीट रोटेशन, फिर घूम फिर के वापस से 54 पर आएगा तीन कंप्लीट रोटेशन। ऐसे आपको कंप्लीट रोटेशंस क्या करने हैं, काउंट करने, ठीक है बेटा। फिर आप देखोगे कि आखिरी वाला जो रोटेशन होगा ना वो इनकम्प्लीट होगा, आखिरी वाला जो रोटेशन होगा वो इनकम्प्लीट होगा। आखिरी वाला रोटेशन देखो कहाँ तक पहुँच पाया है, आखिरी वाला रोटेशन सिर्फ और सिर्फ 4 पर ही पहुँच पाया है। 54 था, 54 से आपने रोटेट करते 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 कहाँ तक पहुँच गया, 4 तक पहुँच पाया। तो आपके एन रोटेशंस कंप्लीट हो चुके हैं। एग्जाम्पल के तौर पे अपन ले लेते हैं, एग्जाम्पल के तौर पर अपन ले लेते हैं कि एन कितना है हमारा, 3 है। तो 54 था, हमने एक रोटेशन कंप्लीट करवाया, फिर हमने दूसरा रोटेशन कंप्लीट करवाया वापस से 54 पर, तीसरा रोटेशन कंप्लीट करवाया वापस से 54 पर है, फिर आगे बढ़ाते जा रहे हैं। अब 54 तो आगे बढ़ गया, बढ़ गया, बढ़ गया, बढ़ गया, बढ़ गया, और जैसे टच करा तो तुमने देखा यहाँ पर 4 मार्क हमें दिखाई दे रहे हैं। तो कितने हम लोग आगे बढ़ चुके हैं 54 में से, 4 नहीं है 3 है यहाँ पर, ठीक है ना। थर्ड मार्क जो है वो हमें यहाँ पर नजर आ रहा है। तो कितना मार्क हम लोग आगे बढ़ चुके हैं, तो 54 में से 3 को माइनस कर दो, 51 मार्क हम लोग जो इनकम्प्लीट रोटेशन है उसके अंदर आगे बढ़ चुके हैं, ठीक है। तो इसको थोड़ा ध्यान से समझो, ध्यान से समझो।
ठीक है, आपको दो चीजें दी जाएगी। आपको दिया जाएगा कि नंबर ऑफ कंप्लीट रोटेशन कितना है, आपको दिया जाएगा नंबर ऑफ कंप्लीट रोटेशन कितना है। इस जगह से जो आपका पहला पोजीशन है, ये वाली जो पोजीशन है, यहां से यहां तक पहुंचने में कितने रोटेशंस कंप्लीट करने पड़े हैं। एग्जाम्पल के तौर पे हमने ले लिया तीन रोटेशंस हमें कंप्लीट करने पड़े। और जो इनकम्प्लीट रोटेशन है उसके अंदर कितने मार्क अपन कवर कर चुके हैं, 51 मार्क अपन कवर कर चुके हैं। हम लोग 54 से स्टार्ट हुए थे और आखिरी में कहां तक पहुंचे, 3 तक पहुंचे। तो 54 में से 3 को माइनस कर दो, 51 मार्क हम लोग कंप्लीट कर चुके हैं, जो आखिरी वाला रोटेशन था, राइट। तो हमारी जो फाइनल रीडिंग होगी वो कुछ इस तरीके से लिखी जाएगी। हमारी जो फाइनल रीडिंग होगी वो कुछ इस तरीके से लिखी जाएगी। हम लोग क्या करेंगे, सबसे पहले तो हम लोग बात करेंगे नंबर ऑफ कंप्लीट रोटेशंस की, ठीक है। तो ये अपन एज it is लिख लेंगे। तो नंबर ऑफ कंप्लीट रोटेशंस, तो ये तो हमारा एज it is आ जाएगा, राइट, ये तो हमारा एज it is आ जाएगा। फिर हम इसमें प्लस करेंगे। क्या प्लस करना है हमें, क्या प्लस करना है हमें, हम लोग प्लस करेंगे इसमें इनकम्प्लीट मार्क्स, कितने इनकम्प्लीट मार्क्स हैं, ठीक है, जो इनकम्प्लीट रोटेशन के मार्क्स हैं वो कितने हैं, और इसको हमें मल्टीप्लाई कर देना है किससे, लीस्ट काउंट से मल्टीप्लाई कर देना। किससे मल्टीप्लाई कर देना है, लीस्ट काउंट से मल्टीप्लाई कर देना है। बस हो गया हमारा काम। तो हमने जैसे लीस्ट काउंट यहां पर निकाला था कि एग्जाम्पल के तौर पे मान लो हम लोग ले लेते हैं, एग्जाम्पल के तौर पर हम लोग ले लेते हैं कि हमारा जो पिच है वो कितना है, 1 मिलीमीटर है, और हमारे number of circular scale divisions जो हैं, सर्कुलर स्केल डिविजन्स जो हैं वो कितने हैं, लेट से 100 हैं। तो हमारा लीस्ट काउंट कितना हो जाएगा, 1 मिलीमीटर को हम लोग 100 से डिवाइड कर देंगे तो 0.01 मिलीमीटर हो जाएगा। तो मान लो हमें लीस्ट काउंट दिया हुआ है 0.01 मिलीमीटर, तो नंबर ऑफ कंप्लीट रोटेशन कितने हुए, 3। फिर जो इनकम्प्लीट रोटेशन है, जो आखिरी रोटेशन कंप्लीट नहीं हो पाया, वो कितना कंप्लीट हो गया, आप बोलोगे सर 51 मार्क्स के बराबर रोटेशन आपका कंप्लीट हो गया। हम 54 तक पहुंच चुके थे, उसके बाद में घूमते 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 दोबारा 54 पर नहीं पहुंच पाए, 3 तक ही पहुंच पाए, मतलब 54 में से 3 को माइनस कर दो, इतना तो एरिया हम लोगों ने कवर कर लिया। इसको आपको किससे मल्टीप्लाई कर देना है, लीस्ट काउंट से। लीस्ट काउंट है आपका 0.01 मिलीमीटर। तो आपका फाइनल जो आंसर आएगा वो आ जाएगा 0.51 मिलीमीटर। ये आपकी फाइनल रीडिंग हो जाएगी। ध्यान रखना बेटा, Spherometer की ये जो प्रोसेस है, रीडिंग निकालने वाली जो प्रोसेस है, इसके ऊपर नॉर्मली क्वेश्चन नहीं पूछे जाते। फिर भी मैं आपको एक्सप्लेन कर रहा हूं क्योंकि हो सकता है आप में से कुछ बच्चे इलेवेंथ क्लास में हो, क्योंकि अभी ऑनलाइन वगैरह क्लासेस चल रही है ना, नॉर्मली बहुत अच्छे से समझा नहीं पाते लोग Spherometer को, बहुत कंफ्यूजन रहता है। तो आपको मैं एक एक चीज अच्छे से क्लियर करना चाह रहा हूं कि हम लोग कैसे Spherometer को यूज करते हैं। बाय the way NEET के पर्सपेक्टिव से अगर अपन देखें तो हमें सिर्फ और सिर्फ इतना ध्यान रखना है, पिच कैसे निकाली जाती है, लीस्ट काउंट कैसे निकाला जा सकता है, रीडिंग कैसे लेते हैं, उसके ऊपर नॉर्मली क्वेश्चंस आपसे नहीं पूछे जा सकते। कुछ एक क्वेश्चन मैं आपको करवाऊंगा, लेकिन वो हम लोग करेंगे हमारे लाइव डीपीपी सेशन के अंदर। तो अब मैं यहां पर ये जानना चाहूंगा कितने बच्चे ऐसे हैं जिनको तीनों इंस्ट्रूमेंट समझ में आ गए, मतलब जिनके लिए बिल्कुल नया था यार, ये कभी नहीं पढ़ा था इंस्ट्रूमेंट्स को, ना वर्नियर कैलिपर्स के बारे में कभी पढ़ा था, जब भी क्वेश्चन आता था छोड़ देते थे, ना Screw Gauge के बारे में कभी पढ़ा था, जब भी क्वेश्चन आता था छोड़ देते थे, Spherometer के ऊपर क्वेश्चन आता था छोड़ देते थे। क्यों? क्योंकि करवाया ही नहीं जाता, ये टॉपिक्स करवाए ही नहीं जाते नॉर्मली, राइट। लेकिन अब इस क्लास को अटेंड करने के बाद में पता चला कि यार वर्नियर कैलिपर्स तो बहुत आसान है, सर ने डायरेक्ट बता दिया, सर ने डायरेक्ट बता दिया क्या नोट करना है, कैसे लीस्ट काउंट निकालना है, कैसे रीडिंग लेनी है। Screw Gauge तो बहुत आसान है, सर ने डायरेक्ट बता दिया कि कैसे पिच फाइंड आउट करनी है, है कैसे लीस्ट काउंट फाइंड आउट करना है, कैसे रीडिंग लेनी है। और Spherometer भी बहुत आसान है, सर ने डायरेक्ट बता दिया कैसे पिच फाइंड आउट करनी है, कैसे लीस्ट काउंट फाइंड आउट करना है, किस तरीके से आपको, ठीक है। सर vernier calipers में आपने मेन स्केल की रीडिंग कैसे ली, एक और बार बता दो, चलो आ जाओ। देखो मेन स्केल की रीडिंग कैसे लेते हैं, ये हमारा वर्नियर स्केल है, ये हमारा वर्नियर स्केल है। तो तुम्हें ये देखना होता है कि वर्नियर स्केल शुरू होने से पहले, वर्नियर स्केल शुरू होने से पहले मेन स्केल कहां तक पहुंच चुका है। तो ये मैंने रेड बना दिया ना यहां पर, तो हमारा मेन स्केल कहां तक पहुंच चुका है, ऑलरेडी 2.1 तक पहुंच चुका है। कहां तक पहुंच चुका है, 2.1 तक पहुंच चुका है। तो ये होती है हमारी मेन स्केल की रीडिंग। वर्नियर स्केल के शुरू होने से पहले तक आप मेन स्केल पर कहां तक पहुंच चुके हो, ये होती है आपकी मेन स्केल की रीडिंग। तो सारी चीजें हमारी एकदम क्लियर हो गई। लेकिन बच्चों ध्यान रखना, कॉन्फिडेंस, कॉन्फिडेंस तब आएगा, और खासकर इसका लाइव डीपीपी सेशन आप लोगों को मैं 100% रिकमेंड कर रहा हूं। मुझे पता है आप में से बहुत सारे बच्चे बोलेंगे कि सर हमें बायो की क्लास करनी है, हमें ये वाली क्लास करनी है, हमें वो वाली क्लास करनी है। बेटा आज, आज का जो लाइव डीपीपी सेशन है ना, उसको मिस मत करना यार, वो बहुत इंपॉर्टेंट है, राइट। क्योंकि आप लोग इस टॉपिक को बिल्कुल छोड़ देते हो और मेरे हिसाब से इस टॉपिक के ऊपर 100% क्वेश्चन पूछा जाएगा इस बार के NEET के एग्जाम में। तो आज का जो लाइव डीपीपी सेशन है उसको आपको जरूर अटेंड करना है। लिंक आपको लाइव चैट के अंदर मिल जाएगी। इसके अलावा आप लोगों को मेरा एक सपोर्ट करना है बच्चों, आप सभी लोगों को, जितने भी बच्चे यहाँ पर प्रेजेंट हैं, अगर आप मेरा कहना मानते हो तो आपको Unacademy Prodigy के अंदर जरूर अपीयर होना है। इसके अंदर आपको 20 लाख तक की कॉलेज ग्रांट मिल रही है बच्चों। ट्वेंटी थर्ड ऑफ जैन को होगा। जो भी आपकी रिस्पेक्टिव कैटेगरी है उसके अंदर आप अप्लाई कर सकते हो। मेरे थ्रू अगर आप इसके अंदर जाओगे तो आपको बहुत सारे बेनिफिट्स होंगे। मेरे थ्रू जाने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, आजाद लाइव कोड अप्लाई करना पड़ेगा। क्या-क्या बेनिफिट्स मिलेंगे आपको? MacBook Air, Apple iPhone, Apple iPad, ऐसे ढेर सारे गिफ्ट मिल सकते हैं। आपको अप टू 100% स्कॉलरशिप मिल सकती है ट्वेंटी नाइन्थ और थर्टीएथ फेब को होने वाले एग्जाम के अंदर। तो ये आपका कंप्लीट स्केड्यूल है बच्चों, इसको आपको नोट कर लेना है। आप नहीं तो आपके छोटे भाई बहन, क्योंकि देखो six seventh seventh eighth class से ये कैटेगरी स्टार्ट हो चुकी है, राइट। तो आपको रिकमेंड करना है और भी बच्चों को, ताकि <clears throat> सारे के सारे बच्चे इसका फायदा उठा सकें। अनअकैडमी के Ask-a-doubt Feature का फायदा उठाओ बच्चों, जो बच्चे सेल्फ स्टडी कर रहे हैं उनके लिए तो बहुत ही बड़ा वरदान है ये। एक बार में आप 3 डाउट्स पूछ सकते हो, आपको अपनी प्रीफर्ड लैंग्वेज के अंदर सॉल्यूशन मिलेगा। आप अनअकैडमी की वेबसाइट के ऊपर या फिर अनअकैडमी की जो लर्निंग ऐप है, दोनों के ऊपर इस फीचर का फायदा उठा सकते हो। बेटा जो नेक्स्ट संडे है हमारा, उस दिन NEET UG कॉम्बैट होने वाला है सुबह 11 बजे। 45 मिनट्स का टेस्ट होगा, 28 क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। अप टू 100% स्कॉलरशिप पाने का मौका मिल रहा है। जो टॉप 3 रैंकर्स होंगे उन्हें मेडल्स मिलेंगे, टॉप 25 रैंकर्स को सर्टिफिकेट्स मिलेंगे, जो कि आगे भी उनको काफी ज्यादा बेनिफिट पहुंचा सकते हैं। बाकी जो कॉम्बैट का एग्जाम है वो किसी भी प्लेटफॉर्म के ऊपर दिया जा सकता है, आपके ऐप के ऊपर भी और आपके वेब ब्राउजर के ऊपर भी। तो आप हर तरीके से इसका फायदा उठा सकते हो। आज की पीडीएफ, I hope definitely आपको आज की पीडीएफ चाहिए होगी, 100% आपको आज की पीडीएफ चाहिए होगी, क्योंकि आज की पीडीएफ बहुत इंपॉर्टेंट है, राइट। तो आज की जो पीडीएफ है वो मिलेगी आपको Unacademy NEET ऑफिशियल इस टेलीग्राम चैनल के ऊपर, ठीक है। यहां पर आप इसको डाउनलोड, बाकी हमारी शीट के अंदर भी मैं अपडेट कर देता हूं। Thank you बच्चों। 5 बजे हमारा लाइव डीपीपी सेशन स्टार्ट होगा and I, I highly recommend कि आप लोग उस सेशन के अंदर जरूर पार्टिसिपेट करें। अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर कर लेना, बेल आइकन प्रेस कर लेना, ताकि आपका कोई सा भी 80 लेक्चर्स में से कोई सा भी लेक्चर जो है वो आपका मिस ना हो, क्योंकि हर एक लेक्चर जो है ना बहुत इंपॉर्टेंट है। और बच्चों आप लोगों का सपोर्ट यार, आप लोगों का सपोर्ट, क्योंकि ये चीज ऐसी है ना, ये बहुत बच्चों की हेल्प कर सकती है यार, और, और कोई इंटेंशन नहीं है इस चीज के पीछे। सो आप लोगों का सपोर्ट रिक्वायर्ड है। आप भी चाहते हो ना कि यार आपके सर इतना अच्छा पढ़ाते हैं तो सर को ज़्यादा से ज़्यादा बच्चे देखें, सर के कंटेंट को ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों तक पहुंचाया जाए। तो अगर आप सच में चाहते हो, दिल से ये फील करते हो, तो आपको ज़्यादा से ज़्यादा संख्या के अंदर लाइक्स और शेयर्स प्रोवाइड करवाने इस कंटेंट को, ताकि ये चीज़ ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक उपलब्ध हो पाए। मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो के अंदर। Till then tata bye bye.